अगर आपिस चैनल को सब्सक्राइब निए तो दूरूर कर ले बैल का इकन है ताकि आपको नोटिफेशन मिले जब भी मैंने वीडियो अपलोड करूँ इस वीडियो में हम कंट्यूई करेंगे और हम पेशंट का रेकॉर्ड करेंगे जैसे फर if we also have the final comment coordinate for example और फिर भी जो प्रेक कर लिए इसका हमने प्ध wz मयँआगे अंच अचार debates wyd मींटेन करने के लिए सो सेम प्रोसीगर यही है जिस तरह हम ने दू स्ञ अब आटके हम दौ परम कर सके हरना को सब्सक्राइज साड़ा है सो मैं बजाए इसके मैं नया form create करूँ मैं actually एक जो form already बना हुआ है उसको मैं करता हूँ copy और फिर मैं करता हूँ paste और यहां पर हम इसको नाम दे देते हैं So, हम बोलेंगे manage patients So, manage patients, b-a-t-i-e-n-t-e-s, correct यह स्बेल हैं ना manage patients, अब हम right click करते हैं, design भी पर जाते हैं और सबसे बले तो इसको मैं data source खतम करता हूँ फिर उसके बाद जितने भी यह fields हैं इनको मैं खतम करता हूँ इसके बाद हम पर जाते हैं even tab में और यहां पर आके जो code है उसको हम करते हैं खतम, ठीक है? All right, so यह हो गया, अब next जो हमने करना है वो थोड़ी से modification करनी है So यहां medicine की बज़ा हम कहेंगे create patient, okay और इसका नाम भी हम change करते हैं, so btn create patient All right, great, अब हम क्या करेंगे कि अब इस form को link करेंगे patients table के साथ, again इसमें कोई foreign की नहीं है So that means some table को ही directly use कर सकते है as a record set So हम जाते हैं इस form पे, इसको मैं minimize कर देता हूँ फिलहाल और इसके चलते हैं property sheet में right click करता हूँ यहां पे और हमके property sheet में अच्छा मैं magnifier on कर लेता हूँ, अगर आपको सही नहीं नज़रा रहा तो in case So properties, और यहां पर आके हम data tab में जाएंगे और data tab में जो record source है इसको हम choose करेंगे patients को, ठीक है? Actually, सारी fields नहीं चाहिए हमें, in fact, हमें patient ID चाहिए, first name, last name, age, gender, probably phone number, बस यह चाहिए होगा, or registered on, maybe, okay? So, आपको सारी fields नहीं चाहिए, अगर आपने सारी fields लेकर आनी है, list के ओपर तो sure, you're most welcome to do that, लेकिन सारी fields लाने का कोई मकसद नहीं है, क्योंकि यह list है, just to show, demonstrate कि आपके पास कितने, कुन-कुन से patients registered है, alright, so increment is किया, select, थोड़ा सा इसको में लीच ले आते है, home tab में गए, font का color किया black, right click किया इनके उपर, और हमने layout किया tabular, ठेक है, so यह थोड़ी से formatting इसकी करनी होगी, जिसकी मतल से हम थोड़ा सा इसको align कर सके अपनी, जो design language है उसके साथ, alright, इसको हमने किया select, यहाँ पर cursor लेक आएंगे, और हम करेंगे select, और इनका जो font है, तो हम करेंगे complete white, थो यह थोड़ा सा सही भी लगे, alright, everything is okay, perfect, अब हम इसको करते हैं, इसको उठा के लिए आते, either patient idea, of course, यह field छोटी भी कर देंगे तो नो problem, मिरेंगे इसके width अगर हम कम कर देंगे, तो it's okay, लेकिन, जो first name, last name है, definitely इनकी list, sorry, इनकी width है वो increase करने बोड़े, so property sheet में गए, so instead of one, ह for example, कर लेते हैं, 1.5, ठीक है, so अगर हम देखे हैं, 1.5 केतनी है, width, so that's how it looks like, I think, चलेगा, अगर आपको बड़ी field चाहिए, तो आप थोड़े सा size को increase कर ले, width को, let's say 1.8, but I think that should be okay, so age को आप, you know, age को भी, आप थोड़ा सा, अगर आप एतने, आपके पास space है, जैसे कि मेरे पास है, तो we can leave it like that, so इसका कोई मसला नही है, ठीक है, इसको बस सेंटर में कर लेते हैं, ए, gender, gender को भी हम थोड़ा सा expand कर लेते हैं, phone number हम थोड़ा सा expand कर लेते हैं, registered on हम थोड़ा सा expand कर लेते हैं, so क्योंकि हमरे पास थोड़ी से space बच गई है, so क्यों ना हम यह जो दूनों, last name और first name है, इनको हम थोड़ा सा कर लेते हैं, expand, ताकि अगर किसी का patient का नाम थोड़ा सा बड़ा भी हो, तो वो हम cover कर सके easily, ठीक है, I think that's enough, इसको हम चलते हैं, इसकी थोड़ी से height change करते हैं, यह जो text boxes है, so अभी height है, 0.1931, let's change it to 0.3, okay, और जो हमारे पा so yeah, I think that's okay, और एक और चीज़ करनी होगी है कि इसे जो outline है, text boxes की हम कर देते हैं, खत्म, और यह जो line है, इसको reduce कर देते हैं, तोड़ा सा, नहीं हो बई, reduce, okay, और इसको minimize कर देते हैं, इसको ऐसे कर देते हैं, I think हमारे पर सब यह structure आ गया है, जिसमें हम actually patient का record as a list देख सकते है, अब आपको पता है कि एक दूसरा form भी है, जो हमने बनाना है, वो है cloud operation के लिए, so for example, similar form, देखें, यहाँ भी first name, last name है, so actually हम AC को ही utilize करेंगे, ताके हम इसको speed up कर सके, थोड़ा सा development process को, so copy किया, paste किया, और यहाँ पे staff form के बजाए patient form, ठीक है, और patient form इसको right click कर लेते है और हम जाते हैं, मैं बजाए सके हम, मतलब मैं थोड़ा size को modify करूँ, actually मैं पूरी सारी चीज़े delete कर देता हूँ, और फिर बात में हम easy होगा हमारे लिए, इसके designing करने में, so हम सबसे पहले record source ले के आते हैं, so again record source हमारा patient stable होगा, क्योंकि उसमें हमने entry करनी है, so उसी के related fields हम obviously fetch करेंगे, so मैं एक को select किया, control A, keyboard पर select किया, सारी select होगे, drag and drop, अब यहाँ पर जाता हूँ, right click करता हूँ, layout stack कर देते हैं पहले, फिर जाते हैं range में, इसकी padding जो हो narrow कर देते हैं, home tab में जाके इसको हम कर देते हैं, full black, और फिर हम दोबारा जाएंगे property sheet में, और यहाँ प 104, so यह हमारा top margin भी set हो जाएंगे, इसको हम थोड़ा सा align कर लेते हैं, form के साथ, थोड़ा सा labels के विट को extend कर लेते हैं, patient ID, अब यह थोड़ा से formatting करनी होगी, जिसके मदब से हम थोड़ा सा form को attractive बना सकें, क्योंकि यह काफी जरूरियोत aesthetic क्या है, आपके user interface का especially, क्योंकि आपका user interface जितना simple, जितना easy to use होगा, उतना ही ज्यादा attractive भी होगा definitely, so just try that, insurance company, all right, और फिर उसके बाद insurance number, और फिर उसके बाद registered on, okay, so यह तो होगया, इसको हम का लेते है, select control B, तोड़ सा बोल दोड़ा text, okay, और उसके बाद हमने क्या करना है, कि यह बस से width उतनी ही रहेगी, फिर हम जो text boxes है, उनकी width यहाँ पे हम increase कर देते हैं, अचा कुछ field जिसमें हैं, जैसे के patient ID और registered on, यह इसको हम थोड़ा सा कर लेते हैं, enabled no, locked yes, और इसका जो background color है, वो light gray कर देगे, all right, first name, last name field है, उनको हम bold कर देते हैं, और यह हमारा form almost ready हो गया, almost क्यू so हम बनाते हैं unbound, so लहाजा हम इसमें जो जितनी भी fields हैं, उनको हम unbound कर देते हैं पहले, ठीक है, so इस तरह आप unbound करें सारी fields को, ताके, यह हो गया, email, okay, insurance company, insurance number, registered all, all right, so यहाँ पर आके हम करेंगे, इसको actually form को select, और यह जो हमारा record source है, इसको बहुत है, अब यह form completely unbound हो गया है, अब हम VBA का इसमाल करके, तो हम record create कर सकते हैं, उससे पहले, इन दो buttons के पीछे जो record है, इन दो button के पीछे जो, sorry, not record, VBA code है, उसको हम कर लेते हैं, delete, ताके हम दुबारा से यह code लिख सके, actually, मेरे लिए easy होगा, मैं ऐसी को same रखता हूँ, और मैं ऐस content के record में, phone number change, email address change, etc, तो हम कर सके, so, BTN update, ठीक है, यह हमारा हो गया, यह हमारा हो गया, जो patient record है, उसको हम maintain कर लिया, अचा, अब हमने क्या करना है, कि BTN create, BTN update, इन दोनों के पीछे हम करनी है, coding, so, चले करते है, create button पे click, even tap, on click event, dot dot dot, code builder, अब मैं magnifier ले आता हूँ, अब मैं रदा था, I don't know why, लेकिन, जो code editor है, उसका जो font, increase नहीं रहा हूँ का size, I don't know why, मैंने कफी कोशिश किया, but no idea, maybe, यह font के वजा से यह, but मैंने font भी try कर कर के लिखे है, so, इसलिए magnifier लिगा है, so, hopefully, it's more visible, okay, so, अब हम क्या करेंगे, क्योंके हम record set का इसमाल करें, तो स dot, open record set, print c open, print c close, double code, double code, और यह दिखा न, मैं उसमें लेके जा रहा हूँ, access interface में, so, मुझे, यहाँ मेंने, बस, यह हो गया, okay, just give me a moment, यहाँ पर, यह, okay, अब हम इसको refer कर सकते हैं, back and forth, so, let me zoom in, so, zoom in होगे, all right, अब हमारे पार जो पहली field है, वो है, first name, last name, age, gender, so, इनको तो हमने refer करना है, बाद में, लेकिन हमने जो पहले table का नाम उठाना है, क्योंके that is our record set, right, so, हम tbl patient, उसका नाम हम करेंगे, rename, और यहाँ से इसको करेंगे, copy, और अब हम जाएंगे, access में, और यहाँ करेंगे, paste, so comma, यह हमेशा याद रखना है, आपने, जब भी आपने, आपका जो database external है, for example, SQL है, so, आपने यह जो type और options यह ज़रूर परवाइड करनी है, जब भी आप record set का इसक्माल करें, so, db open dynaset, comma dbc changes, alright, so, यह हो गया, अब हम क्या करेंगे, कि हम record set हमने define कर लिया, अब हम table को open कर करेंगे, और वो ऐसे होगा, rs.add new, ठीक है, और जब हमने open किया है, तो record को जो add करने के बाद हम update भी करेंगे, तो ऐसे करेंगे, rs.update, जब record update हो जाएगा, तो obviously हम क्या चाहते है, कि हम चाहते है, कि वो table जो open है, वो close भी हो जाए, so, rs.close, set rs equals nothing, ठीक है, so, यह हो गया अब हमने जो, इस fields में जो information है, वो pass करनी है, इस table में, so, definitely, in fields को refer करेंगे, one by one, लेकिन आपको पता है, कि मैं right click करता हूँ table पे, और design view पे आके, हमारे लिए यह easy हो जाता है, क्योंकि हमने, करना है copy and paste, so, rs.first name equals to me.first name, ठीक है, next आगे हमरे बास last name, rs.last name equals me.last name, फिर उसके बाद आगे, age, rs.last name equals me.age, all right, फिर उसके बाद आगे, gender, rs.last name equals me.gender, फिर उसके बाद आगे, address, rs.last name equals me.address, फिर उसके बाद आगे, phone, यानि के phone number, rs.last name equals me.phone, all right, इसी तर आप one by one, उसको आप, मतलब आपने, सब को कापी करना है, rs.insurance company, rs.insurance company, me.insurance company, ठीक है, so, उसके बाद rs.insurance number equals me.insurance number, फिर उसके बाद registered on, so, me.registered on, so, यह हम आज की date provide करेंगे, so, for example, format, now, date, month, year, okay, so, यह हो गया, और फिर rs.registered on, equal to me.registered on, so, यह हमारा code हो गया, उसके बाद हम क्या चाहते हैं, कि जब update हो जाए, तो update होने के बाद, यह जो patient ID है, यह automatically यहाँ पर populate हो जाएने चाहिए, form के उपर patient ID field के अंदर, ठीक है, so, उसके लिए हम dmax का इस्तमाल करेंगे, आपको पता है, जो मैं पहले भी करता हूँ, so, हम करेंगे dmax का इस्तमाल, उसके लिए me.patient ID equals dmax, और अब हम पूछ रहें कि बाद साब कौन से field उठाओ, हम कह रहें कि बाद साब patient ID से data उठाओ, लेकिन अब वो पूछ रहें कि मुझे table का reference भी दो, सो table का reference के लिए हम क्या करेंगे, हम copy कर लेंगे यह जो table का नाम है, इसको ताके हम दुबारा से वहां से paste नहीं करना है, so, यहां पर आएंगे, sorry, यहां पर, और यह हो, ठीक है, so, that's done, अब उसके बाद मैं क्या चाहता हूँ कि यह जो form है, main form हमारा, manage, actually, इसका हमने, यह caption change करना है, लेकिन यह manage patients form है, मैं चाहता हूँ कि यह require हो, जो ही हमारा, जो record है, वो create हो, so, इसको हम कर ले थे close, ताके हम right click करके, rename पर आएंगे, और इसका हम करेंगे, copy, so, यहां पर आके, हम code लिखेंगे, forms, description mark, manage patients.requery, उसके बाद हम एक message box भी थो करेंगे, user को के आपका जो record हो, create हो चुक है, so, docmd.beep message box, the patient, अब message box में patient का नाम दे दें, और नाम ऐसे आएगा, me.patient, me.firstname, अगर आपने lastname देना तो जरूर आप दे लें, but I will keep it like this, has been created successfully, all right, और यह message box होगा, comma, vb information, comma, इसका जो header होगा message box का, वो भी information होगा, all right, so, यह होगा हमारा vb code, I think that is it, ठीक है, और इसका हम जूम आउट करते हैं, all right, यह हमारा magnifier है, okay, so, यह हमारा create button का code होगा, अब हम करते हैं, code update button के पेचे, so, same thing, update के लिए भी, आप जाएं, update button को क्लिक करें, even tap, dot, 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 code builder, in fact, मैं क्या करूँगा, most of the code, मैं उसको कर लूँगा, actually, सारे code को मैं कर लेता हूँ, copy, so, अगर आपने ध्यान से नहीं देखा, तो मैं आपको recommend करूँगा, कि आप दुबारा देखें, क्योंकि, देखें, यहीं फ़र्ग है, create करने के लिए भी, update करने के लिए भी, same, लेकिन हमारा जो code होगा, use होगा, लेकिन थोड़ा सब modification करेंगे, क्योंकि table same है, so, हम rs, dim rs के बजाए, क्योंकि rs अलड़ी हमने declare किया है, create करने के लिए, तो हम update करने के लिए rs update कर लेंगे, ठीक है, बस यह हमने change करना है, बाकि सब कुछ exactly same रहेगा, थोड़ी सी modification होगा नहीं मैं आपको बताता हूँ, वो क्या है, लेकिन at least हमरा जो, हमने जो code लिखा है, इतना time लगा के, वो exactly same रहेगा, उसमें बस आपने थोड़ी सी changes यह कर प्लेस करते हैं, ठीक है, जैसे मैं आपको, आप देख सकते हैं कि मैं कर रहा हूँ, और यहाँ पे जब हम update करें record, तो हमें patient ID यहाँ पे नहीं चाहिए, however, patient ID जहां में चाहिए, मैं बताता हूँ, इस यहाँ पे created की वज़ा हम बोलेंगे updated successfully, so patient ID यहाँ पे आपने सबसे प है, फिर उसके बाद हम update करेंगे, so लहाजा आपने जो code modification करनी है, इसमें, वो यह करनी है, के rsupdate.findfirst, because बाके सारा code exactly same है, कुछ उसमें chain होगा, rsupdate.findfirst, तो क्या find first करना है, patient ID equals, emphasize me.patient ID, बस यह अपनी line add करनी है, बाके आप देख सकते हैं, कि हमने यहाँ पर update बटन के लिए जो हमने code इसमाल किया, वो rs को हमने change कर दिया, rsupdate में, so और बाकी सारा code, और यहाँ पर यहाँ पर एक थोड़ी सी change, देखें, यह जब आप, अगर आप modify करके यह changes कर सकते हैं, तो फिर आप करें, otherwise मैं recommend करू that's it, ठीक है, so अब हम इसको zoom out कर लेते हैं, यार यह magnifier हमेशा मेरे लिए लिए problem करता है, anyway, so यह हो गया, हमारा essentially, जो form है, वो create हो चुका है, अब हम एक और काम करते हैं, अब हम जाते है design view, और इसका जो, यह caption है इसको करते है, change patients, secondly, इस button के पीचे हम code लगाएंगे, कि हम यह crud form जो है, manage, sorry, crud form जो है, वो है patient form, इसको हम open कर सके, add mode में, और इसका मैंने अभी realize किया है, कि caption भी change होने वाला है, so create and edit patient information, all right, so यह हो गया, अब हम इसको कर लेते हैं, close, और हम manage patients form में, list form में, event button बे click हिया, on click event, dot dot, dot, load builder, और यहां पर आके हमने, एक line of code लिखना है, और वो यह है, do cmd dot, open form, और form का नाव हमने देना है, so patient, I think यही नाव है, ठीक है, patient without s, yep, that's it, so हमने यह code देना है, ताके हम इस form को open कर सके, सो यह हो गया, अब आगया, patient id, meaning, यह जो list है, यहां पर जो record है, उसको अगर हमने open करना है, to make changes, to modify, to update, तो फिर हमने क्या करना है, फिर definitely हमें यह चाहिए, कि हमें इस button के पिछे code लगाना है, और इसके जो form है, patient form, इसको हमने करना open, और इस पर populate करना है सारा record, अब एक problem, शायद आपको, आप notice ना करें, लेकिन क्योंकि आपको पता है कि हमने, इस form में सारी fields को उठाया नहीं है, यह मैंने, मेरे जिन में रहा, to be very honest, so patient fit already है, first name, last name, age, gender, address नहीं है, phone है, email नहीं है, so address, email, sorry, address, email, insurance company, insurance number, ठीक है, इसको हम करते हैं, यहाँ पे, और यह, लेकिन, हमें यह fields visible नहीं चाहिए, हम इनको करते हैं, hide, so visible equals no, लेकिन, इसके इलावा, हमने width को भी हमने, बिल्कुल zero कर देना, because, हमें यह visible चाहिए, इनको zero कर देते हैं, इनके width को, ताकि हम जो open करें form, so हमरे पास, वो fields नजर नहीं आए, all right, so, अब हम क्या करेंगा, हमारे लिए easy हो जएगा, actually, code को, data को यह से transfer करने के लिए, यहाँ पे, हम record set का, इसमाल कर सकते थे, लेकिन, यह थोड़ा सा easy है, इसलिए मैंने, यह opt किया, इस procedure को, so, मैंने, इस text box को click किया, form design पे गे, property sheet में के, event tab में के, dot dot dot, on click event, और यहाँ पे, आप हम लगाएंगे code, लेकिन, यहाँ पे, हमने design view में रखना है ताकि हम इसको refer कर सके, all right, so, let's go ahead, और इस पे code लगाएं, फिर हमारा, जो, tutorial है, finish होड़ेगा, आज के लिए, okay, so, first of all, हम क्या चाहते हैं, कि form open हो, so, कुन सा form, do cmd dot open form, ठीक है, और form का नाम है, patient form, without s, all right, so, जब यह form open होगा, फिर हम refer करेंगे, इस form को, forms, patient form, as commission mark, पहली जो, field है, patient id, equals me dot patient id, all right, so, अब इसको मैं कर लेता हूँ, copy, और हम करते हैं, paste, ताकि हम तोड़ा सा, speed up कर सके, all right, so, यहाँ पे, me dot first name, इसको हम ने कर लिया, इदर paste, so, मैं यहाँ, ऐसे last name, oops, so, last name, यहाँ कर लिया, फिर उसके बाद आ जाती है, age, और यहाँ पे भी हमने age कर लिया, फिर उसके बाद आ जाता है, gender, यहाँ पे भी हमने gender कर लिया, gender के बाद क्या है जी, age, gender, address, phone, email, ठीक है, so, address, address, इसके बाद, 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 इसके और इसको हम कर लेते हैं, last one are registered on registered on, ठीक है, alright, okay, so that's it, हमारा ये code पूरा हो गया, अभी hopefully इसको काम करना चाहिए, अभी हमारा time आगा है testing के लिए, okay, so let's go ahead and close, इसको भी करते है, create patient, blank form, awesome, so अब हम नाम देते हैं, so, you know, Mr. ABC, XYZ, something like that, I don't know, age, let's say 49, gender, male, अच्छा, आप ये जो gender है, इसमें आप drop down भी बना सकते हैं, male, female, यानि वो आप देने के लिए, address, this is the address of bishop, ठीक है, phone number, so, 012345678 line, alright, email, Mr. X, Mr. ABC, at email.com, insurance company, worldwide insurance for example, or insurance number, W1234, let's say, अब हम इसको करते हैं, create, अगर हमारा code correct है, तो यहाँ पर patient ID, ID आजने चाहिए, registered on, आज की date आजने चाहिए, और इसको भी require हो जने चाहिए, so, let's go ahead and check, and there you go, देख सकते हैं, Mr. ABC has been created successfully, आप देख सकते हैं, तोड़ी से formatting इसकी करनी है, meaning इसको हम यहाँ पर left side पर लेके आएंगे, registered on come center करेंगे, phone को भी center करेंगे, etc, etc, so, इस तरह हम formatting कर सकते हैं, but the good thing is, it is working, ठीक हैं, आप देख सकते हैं, अच्छा, आप हम तोड़ी सी formatting कर लेते हैं, इसकी, let's just say, इसको हम निकिया select, और home में के center कर लिया, फिर यहाँ पर आए, registered on को भी हम निकिया select, home tab में के center कर लिया, और राइट, यह हो गया हमारा phone, अच्छा, एक और चीज, इस field के पीछे हमने bb code लगा है, so, इसको हम कर लेते हैं, hyperlink always, ठीक है, all right, now, let's go ahead and form view, इसको हम open करते हैं, boom, it is working, ठीक है, so, हमने इस video में क्या देखा है, कि list form कैसे बनाते हैं, फिर हम contents form उसको बनाते हैं, मैं list form बता नहीं क्यों बोलता जारू, contents form बोलते हैं उसको, so, हमने contents form बनाया, उसके उपर एक button है, उसको हमने code क्यों लगाया है, अगर नहीं भी मिला तो मुझे comments में दुरूर बताईएगा, अगर चैनल को subscribe निक है तो दुरूर कर ले, बाइल का icon इट कर ले, ताकि आप notification ले जब भी मैं नहीं वीडियो अपलोड करूँ, thank you very much, मिलते अगली वीडियो में, तब तक, bye bye.